दोस्तों, नए शिक्षा आयोग के लिए लाखों अभ्यर्थी वेट कर रहे हैं कि कब आयोग फाइनल होगा, कब यूपी टेट का एग्जाम होगा और इसके बाद नई शिक्षक भर्ती आएगी। यहाँ पर लास्ट अगर हम बात करें तो ट्विटर पर एक अभियान चलाया गया था जिसमें नए शिक्षा आयोग के गठन की मांग को लेकर के मुद्दा ट्रेंड किया गया था। ये वीडियो अपलोड हो रहा है 24 जुलाई को और 23 जुलाई को ट्विटर पर अभियान चलाया गया था। और आज के समाचार पत्रों में कई खबरें यहाँ पर शिक्षा चयन आयोग से संबंधित हैं। यहाँ पर पहली खबर है कि नए आयोग में बढ़ सकते हैं सदस्य, और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि नए आयोग के गठन को ट्विटर पर फिर अभियान, ये अभियान चलाया गया। इसको लेकर के यहाँ पर यह भी कहा जा रहा है कि राज्य शिक्षा सेवा चयन आयोग में बढ़ सकती सदस्यों की संख्या, नए शिक्षा आयोग के लिए कई दिग्गज कतार में। आयोग के गठन से संबंधित प्रस्ताव अगली कैबिनेट में संभव, कई रिटायर आईएएस और पूर्व कुलपति अध्यक्ष पद की दौड़ में। कहा जा रहा है कि प्राथमिक से लेकर के उच्च शिक्षा तक के संस्थानों में शिक्षकों की नियुक्ति के लिए उत्तर प्रदेश शिक्षा चयन आयोग गठित करने की कवायद तेज हो गई है। देखिए, तेज तो ये हर बार होती है जब फाइनल हो जाए तभी, लेकिन इस बार मुख्यमंत्री साहब ने एक सभा के दौरान, यानी जो आपका ये जूता मोजा और ड्रेस का पैसा वितरण होता है, उसमें जो बैठक हुई थी उसको लेकर के मुख्यमंत्री साहब ने कहा था कि हम इसका गठन बहुत जल्द करेंगे। तो उम्मीद है इसका गठन अब जुलाई का लास्ट वीक चल ही रहा है, अगस्त के फर्स्ट वीक तक हो ही जाना चाहिए। ये कहा जा रहा है इसके गठन से संबंधित प्रस्तावित संशोधित प्रस्ताव जो है कैबिनेट की अगली बैठक में पेश किए जाने की संभावना है। इस बीच आयोग के अध्यक्ष पद के लिए कई दिग्गजों के बीच जोर आजमाइश तेज हो गई है। कुछ दिनों पहले अपर मुख्य सचिव पद से सेवानिवृत्त एक आईएएस ऑफिसर का नाम ज़्यादा चर्चा में आ गया है। नए आयोग में अध्यक्ष के एक पद के साथ सदस्य के 11 पद सृजित किए जाने का प्रस्ताव है। नए आयोग के गठन की प्रक्रिया उच्च शिक्षा विभाग से संचालित हो रही है। आयोग के महत्व को देखते हुए उसके अध्यक्ष के नाम पर भी चर्चा शुरू हो गई है। कई सेवानिवृत्त आईएएस और कुलपति इस पद की दौड़ में है। इसके अलावा यहाँ पर यह भी कहा जा रहा है कि राज्य शिक्षा सेवा चयन आयोग में बढ़ सकती है सदस्यों की संख्या। फिलहाल यहाँ पर 11 पद सृजित हैं। आप देख पा रहे होंगे कि राज्य शिक्षा सेवा चयन आयोग में सदस्यों के फिलहाल 11 पद सृजित हैं। बेसिक से लेकर उच्च शिक्षण संस्थाओं में शिक्षक भर्ती के लिए राज्य शिक्षा सेवा चयन आयोग का गठन किया जा रहा है। इसका प्रारूप तैयार हो चुका है। प्रदेश कैबिनेट से जल्द ही इसको मंजूरी मिल सकती है। राज्य शिक्षा सेवा चयन आयोग में सदस्यों की फिलहाल संख्या 11 है, लेकिन कैबिनेट बैठक से पहले संख्या बढ़ाई जा सकती है। बेसिक शिक्षा परिषद माध्यमिक और उच्च शिक्षा के अंतर्गत संचालित एडिट शिक्षण संस्थाओं में शिक्षक भर्ती की केंद्रीकृत व्यवस्था के तहत 2019 में राज्य शिक्षा सेवा चयन आयोग बनाने की पहल की गई थी। अब वह पहल मूर्त रूप मूर्त रूप ले रही। 2019 और कहाँ 2023, आधा 2023 भी निकल चुका है।
मतलब इनको ये आयोग बनाने में चार साल का समय लग रहा है और आप इलेक्शन की प्रक्रिया देखते होंगे, एक महीने में अधिसूचना जारी हो जाती है, वोटिंग भी हो जाती है और रिजल्ट भी आ जाता है और शपथ भी हो जाती है। और यहाँ पर ये आयोग बीरबल की खिचड़ी हो गया है। आपका क्या कुछ विचार है, ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। आगे कहा जा रहा है कि शासन से सहमति मिलने के बाद सदस्यों की संख्या एक या दो बढ़ाई जा सकती है। आयोग में अधिकतर सदस्य अध्यापन पृष्ठभूमि के होंगे। इसके गठन के साथ ही उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग और माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड खत्म हो जाएगा। वहीं परीक्षा नियामक प्राधिकारी से भर्ती का काम ले लिया जाएगा। इस बदलाव के लिए पिछले कुछ महीनों से तेजी से काम चल रहा है। इसी आयोग में अल्पसंख्यक मदरसा, संस्कृत और प्राविधिक कॉलेजों में भी शिक्षक भर्ती की व्यवस्था कर दी गई है। पहले इन कॉलेजों में वहां की प्रबंध समिति शिक्षक की भर्ती करती थी। प्रदेश सरकार की योजना है कि जो शिक्षण संस्थान वित्त पोषित हैं उन सभी में भर्ती इस आयोग से होगी। इस हिसाब से यह बृहत आयोग होगा। यहाँ पर जो ट्विटर अभियान चलाया गया, कहा जा रहा है शिक्षक भर्ती की मांग को लेकर रविवार को एक बार फिर टेट और सीटेट पास अभ्यर्थियों ने ट्विटर पर अभियान चलाया। प्रतियोगियों ने हाँ योगी जी शिक्षा आयोग का गठन करो हैशटैग से ट्विटर पर नए आयोग के गठन और शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी करने की मांग उठाई। रविवार दोपहर में एक समय यह हैशटैग ट्विटर पर टॉप ट्रेंड करने लगा। ट्वीट करने वालों में डीएलएड बीटीसी संघ के अध्यक्ष विनोद पटेल, बंटी पांडे, लकी पाल आदि शामिल हैं। तो यहाँ पर उम्मीद है कि अब इसकी संख्या, जो सदस्यों की संख्या है, पहले 11 बताई जा रही, इनकी संख्या बढ़ा करके 14 करने की तैयारी है। इनका कार्यकाल भी यहाँ पर निश्चित हो चुका है। सूत्रों के अनुसार सदस्यों की संख्या बढ़ाने के लिए प्रस्ताव भी भेजा जा चुका है, जिस पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के स्तर से मोहर लगेगी। तो देखते हैं ये मोहर कब लगती है। और अब तो जुलाई भी समझ लीजिए चला ही गया। अब अगस्त के फर्स्ट वीक में ही अगर हो जाता है सब कुछ तो ठीक है, ताकि सितंबर तक आपका यूपी टेट आ सके और परीक्षा कराई जा सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में महत्वपूर्ण अपडेट के साथ। नए आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ऐसी ही महत्वपूर्ण अपडेट आपको मिलती रहेगी।